Hi friends, welcome to my channel Dreamz Life. आज हम जानेंगे कुछ छोटे मोटे tips and tricks और हैक्स लिपस्टिक के बारे में। देखिए, मेकअप के नाम पे पहले किसी भी लड़की को या किसी को भी याद आता है लिपस्टिक। देखिए, आप जितना मर्जी कंसील कर लीजिए, फाउंडेशन लगा लीजिए, आई मेकअप कर लीजिए, अगर लिपस्टिक आपका ब्राइट नहीं है तो फिर मजा नहीं आता, राइट? नहीं तो आप कुछ भी मेकअप मत कीजिए, सिर्फ एक ब्राइट कलर का लिपस्टिक लगा के निकल जाइए तो आपको लगता है कि कॉन्फिडेंट लगता है ना कि yes I am looking good बोल के। क्योंकि ये लिपस्टिक की खासियत ये है ना friends, you you find lot of colours ना, कलर वेरिएंट्स इतने हैं कि आपको अच्छा लगता है, राइट? सो ये आज मैं ये वीडियो मैं डेडिकेट कर रही हूँ उन लोगों के लिए जो beginners है, अभी अभी मेकअप करना स्टार्ट किया है। जैसे हम लोग रेगुलरली करते हैं तो हमें तो पता ही है, लेकिन beginners के लिए शायद थोड़ा बहुत हेल्पफुल होगा ये वीडियो। ओके, चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि लिपस्टिक लगाने का ना, कई लोगों को ये लगता है कि भाई हमारे लिपस्टिक अच्छा नहीं लगता या फिर लिप्स का कंडीशन ठीक नहीं है, तो नेचुरली वो लिपस्टिक जो है ना फ्रेंड्स वो अच्छा नहीं लगेगा। सो, सबसे पहले लिपस्टिक लगाने से पहले आपको पहले काम जो करना है वो है to prep your lips for like exfoliating करना है। एक्सफोलिएट करना बहुत जरूरी है। ओके, सो फ्रेंड्स एक्सफोलिएट मतलब कैसे करेंगे? कई बार हम कई लोगों को लिप्स बहुत ड्राई रहते हैं, तो सबसे पहली बात है आपको ना अच्छा खासा पानी पीना चाहिए to keep yourself, your body, whole body hydrated. पानी पीना बहुत जरूरी है, लेकिन कई लोग ना ऐसे पीते नहीं है तो उनके लिप्स जो है ड्राई हो जाता है विंटर्स की वजह से। तो क्या हम क्या करना चाहिए, पहले आप ना कोई लिप बाम या वैसलीन या फिर हनी, कोई भी ऐसे मॉइस्चराइजर लेके ना फ्रेंड्स आपके लिप्स को स्क्रब करना बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट? इसके लिए आप क्या करेंगे, कुछ भी मॉइस्चराइजर मैंने जैसे बताया वैसलीन कुछ भी अप्लाई करके ना फ्रेंड्स, टूथब्रश जो सॉफ्ट ब्रिजल्स होते हैं ना, वैसा वाला टूथब्रश से आप सर्कुलर मोशन में ना लिप्स को अच्छे से स्क्रब कीजिए for not more than one और टू मिनट्स, ज्यादा भी नहीं करना है, लिप्स बहुत डेलिकेट होते हैं, ठीक है। तो लिप्स को थोड़ा सा स्क्रब करने के बाद आप पोंछ दीजिए, तो फिर आपका ना that leaves your lips ना plumpy and soft smooth. Okay, तो ये हो गया प्रिपरेशन लिपस्टिक लगाने से पहले बहुत जरूरी है, अनअवॉइडेबल। ओके, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे हम, लिपस्टिक जैसे लगाते हैं ना friends, always remember to have lip liner, क्योंकि लिप्स को अच्छे से डेफिनेशन चाहिए, अच्छे से डिफाइन करते हैं तो लिप लाइनर्स। तो पहले आपको क्या करना है, कई लोगों का प्रॉब्लम रहता है कि भाई हमारे लिप्स जो है बहुत ज्यादा मोटे हैं, हमें इतने नहीं चाहिए, हमें थोड़े से पतले। अगर ऐसा आपका प्रॉब्लम है तो आप क्या करेंगे, लिप लिप लाइनर लेंगे और आपका जो नेचुरल लिप लाइन है उसके अंदर से अंदर से थोड़ा सा अंदर से आप लाइन खींच लीजिए which will make your lips look a bit thinner okay तो अगर आपके उल्टा प्रॉब्लम है कि हमारे लिप्स में बहुत थिन है, हमें बड़ा ऐसे प्लम्पी प्लम्पी लिप्स अच्छे लगते हैं, ठीक है? तो आप लोगों को क्या करना है, आप नेचुरल लिप लाइन के से थोड़ा सा बाहर जाके आप लिप लाइनर लगा लीजिए। तो आपको जैसे चाहा, मन चाहा साइज़ में आप लिप लाइनर लगा के उसके बाद में आप लिपस्टिक को अंदर फिल करेंगे तो it will stop your lipstick to bleed also okay बाहर फैलने नहीं देता। तो this is very important step और दूसरी इंपॉर्टेंट स्टेप इंपॉर्टेंट बात है ना फ्रेंड्स कि lip liner should be always a bit darker than your original lip lipstick okay तो ये ये आप ध्यान रखिए। फ़र्स्ट टिप है कि आप लिप लाइनर को ज़रूर रखना है लिप्स को लिपस्टिक लगाने से पहले। अब दूसरी बात आती है, कई लोगों का प्रॉब्लम ये रहता है ना फ्रेंड्स की आ, हमारे लिप्स में लिपस्टिक राइट शेड हमें नहीं आता है, जो हम लेते हैं दिखता भी एक कलर है लेकिन लगता जब आपके लिप्स पे आ जाएगा तो कुछ और कलर दिखता है। तो वो उसका प्रॉब्लम ये है कि देखिए आपका ना लिप्स इक्वल कलर मतलब सेम कलर नहीं है, पिंक नहीं है। तो अगर जिनके लाइट कलर के पिंकिश लिप्स होते हैं वो लोग को जो मर्ज़ी लगाएँगे ना friends, the colour will pop out exactly जो कलर है उनका वही कलर निकल के आता है। लेकिन किसी किसी का ना अपर जैसे मेरा भी देख लीजिए तो ऊपर मेरा लिप कलर थोड़ा सा डार्क रहता है, नीचे थोड़ा सा लाइट रहता है। जब आप लिपस्टिक कोई भी लगाएँगे तो नेचुरली लिपस्टिक का कलर भी ऐसे ही दिखाएगा, ऊपर एक कलर नीचे एक कलर। तो अगर आप आपको ऐसा पसंद नहीं है, कोई फंक्शंस में जा रहे हैं, अच्छा लगना है, जो कलर आपने लिया है वही सेम आपको चाहिए, तो उसके लिए हैक है कि व्हाइट काजल पेंसिल, व्हाइट काजल पेंसिल ले लीजिए, या फिर आपके पास कोई कंसीलर या इवन फाउंडेशन भी आप लगा के ना पहले दोनों लिप्स को न्यूट्रल कर दीजिए, सेम कर दीजिए। उसके बाद अगर आप लिपस्टिक लगाएँगे तो आपका एग्जैक्ट कलर पॉप आउट होगा। सो, और एक प्रॉब्लम जो हो जाता है यूजुअली हमारे साथ कि भाई हमको लिपस्टिक ज्यादा देर नहीं रहता, कैसे बनाए long lasting. देखिए सभी लोग हाई मतलब हाई एंड प्रोडक्ट्स या ब्रांडेड प्रोडक्ट्स यूज नहीं कर सकते। कई बार हम लोग ऐसे ही लोकली कुछ भी उठा के ला लेते हैं और वो long lasting नहीं रहते हैं और ट्रांसफर प्रूफ भी नहीं रहते हैं, तो निकल जाते रहता है। ऐसे में अगर ऐसे नॉर्मल से नॉर्मल लिपस्टिक को भी आप long lasting ऐसे बना सकते हैं कि देखिए जब आप लिपस्टिक लगा लेंगे एक कोट, उसके बाद आपने कोई भी ऐसे टिश्यू ले लेना है, ऐसे करके प्रेस कर दीजिए, ठीक है, टिश्यू पे आ जाता है पूरा, ठीक है, पूरा मतलब पूरा नहीं, एक्स्ट्रा आ जाता है। उसके बाद आप क्या करेंगे, कोई भी ऐसे लूज पाउडर ले लेके ना ऐसे डैप कर लीजिए। नहीं जी हम ऐसे डायरेक्ट लिप्स पे नहीं लगाएँगे, इधर उधर लगता है, आपको डर लगता है, तो इसी टिश्यू को आप ऐसे रख के ना फ्रेंड्स, कोई भी लूज पाउडर लेके अच्छे से डैब कर डैब कर लीजिए। तो उस, उसके ऊपर फिर आप निकाल देंगे ना इमीडिएटली आप नेक्स्ट कोट लगा लीजिए। अगर ऐसा करेंगे ना, अगर आपको कई कई बार होता है कि हम ज़्यादा देर तक किसी फ़ंक्शन में या कहीं पे रह रहना है तो अगर आपको ऐसा लगता है कि बहुत देर तक हमारे लिपस्टिक टिका रहे तो आप तीसरा कोट भी ऐसे ही लगा सकते हैं। फिर से आप ऐसे करके उसको प्रेस कीजिए, जब वो निकल जाता है तो आप ये तीसरा कोट लगा के निकल जाइए तो शाम तक भी आपका लिपस्टिक टिका रहता है। उसका लॉजिक ये है कि एक अगर लेयर निकल भी जाता है तो next day next layer ready रहता है कि आपके लिप्स ना ऐसे फेडेड नहीं लगेंगे, ठीक है? तो चलिए आप जानते हैं और एक बात के बारे में कि भाई कई बार हमको लगता है कि हमारा लिपस्टिक जो है ना, हमारा ग्लॉसी नहीं है तो हमारा मैट लिपस्टिक है या फिर जो राइट शेड हम कैरी करना चाहते हैं उस अकेशन के लिए, उसका हमारे पास ग्लॉसी लिपस्टिक नहीं है, नाइट में जा रहे हैं तो। तो उसके लिए आपको डरने की कोई बात नहीं, अपना आई शेडो पैलेट उठाइए, उसमें से शिमर्स मिलते हैं, जो आप हाईलाइटर्स हो गए, ऐसे शिमर्स मिलते हैं ना, जो आप आँखों के ऊपर लगाते हैं, वो उसको थोड़ा सा लेके आप डैब डैब कर लीजिए तो आपका शिमरी ग्लॉसी लिपस्टिक ना रेडी है, ओके। और दूसरी बात है ना फ्रेंड्स कि आजकल ये यंगस्टर्स को, यंग जनरेशन को ओम्ब्रे लिपस्टिक लगाना बहुत पसंद है भाई। वो कैसे लगाएँगे? कुछ नहीं है फ्रेंड्स, बहुत सिंपल है। पहले आप डार्क लिपस्टिक लगा लीजिए जो भी आपका, उसके बाद में लाइटर शेड लेकर ना हमेशा बीच में यहाँ यहाँ और साइड में थोड़ा सा कॉर्नर्स में ना आप लाइटर शेड लगा के थोड़ा सा हल्का सा उसको डैब डैब कर देंगे, एक ओम्ब्रे इफ़ेक्ट आता है और बहुत and it will make your lips look fuller also, ठीक है। ये टेक्निक अपनाइए, बहुत इजी है और अच्छा से आप एंजॉय करेंगे ओम्ब्रे लिपस्टिक और ट्रेंडी ट्रेंडी लगेंगे। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कई लोगों को ना फ्रेंड्स, लिपस्टिक लगाते हैं लिक्विड लिपस्टिक स्पेशली, तो उसको ना दांत पे आ जाता है, क्योंकि लिपस्टिक ऐसे ऐसे अपने लिप्स के ऊपर से तो अंदर नहीं जाता है। वो वो प्रॉब्लम तब आती है जब आप लोग बहुत अंदर तक लिपस्टिक अप्लाई कर लेते हैं। तो अगर आप आप ऐसे कभी लगा लिया तो आपको लगता है भाई अंदर तक लगा लिया लिपस्टिक तो फिर कैसे, तो उसके लिए भी सिंपल सॉल्यूशन है। आप अपना फिंगर को ना ऐसे लगा के जोर से बाहर खींच दिए, जो जो भी एक्स्ट्रा जो आपके अंदर की तरफ है ना वो आ जाएगा। तो फिर आपको लिपस्टिक ना ऐसे <laughs> दांतों पे आने का कोई प्रॉब्लम नहीं रहता। ये ये हो गए थोड़े बहुत लिपस्टिक के हैक्स हो गए, ट्रिक्स हो गए, tips हो गए, जो भी है। सो, कई लोगों को लगता है ना कि लिपस्टिक ना सिर्फ लिपस्टिक जैसा ही हम यूज कर देंगे, कर सकते हैं, ऐसा कोई <laughs> ये नहीं है फ्रेंड्स, ऐसी कोई बात नहीं है। लिपस्टिक को ना आप कई और तरीके से भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कई बार होता है ना, हम लोग ऑनलाइन ऑर्डर कर लेते हैं, कोई भी शेड हमको अच्छा, आँखों को अच्छा लगता है तो हम ऑर्डर प्लेस कर लेते हैं और हम, हमारे पास रिसीव होता है जो बहुत लाइटर शेड कभी भी अब हमारे स्किन टोन पे जाता ही नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसलिए अगर आपको कोई भी मेकअप रिलेटेड चीज जो भी है आप पर्पल या नायका से खरीदिए, वहाँ पे मुझे लगता है इजी रिटर्न्स है। लेकिन अगर फ्लिपकार्ट और अमेज़न से आप लेंगे तो नो रिटर्न्स कैटेगरी में ही आते हैं ये मेकअप प्रोडक्ट सारे। सो, वहाँ पे आपको बहुत ही प्रॉब्लम हो जाएगा। अगर बाई चांस कभी ऐसा आपके साथ हो भी गया तो डरने की बात नहीं है। आप लिपस्टिक को ना फ्रेंड्स कई बार आई शेडो जैसा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपका पास कोई लाइट शेड आ गया तो आप लिप्स पे आप कैरी नहीं कर सकते, तो आप उसको हाईलाइटर जैसे, आई शेडो जैसे ऐसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, नॉट एन इश्यू. ओके, अगर lipsticks कई बार होते हैं कि खत्म हो जाते रहते हैं, एंड तक आके बस हम कई बार उंगलियों से भी लगा लेते हैं, तो उसके अंदर भी अगर आप किसी चीज से स्कूप आउट करेंगे ना फ्रेंड्स, तो अच्छा खासा क्वांटिटी रहता है लिपस्टिक का। तो अगर आपकी कोई फेवरेट लिपस्टिक हो, खत्म हो गई हो, डरने का नहीं है, चिंता करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। उसको स्कूप आउट कीजिए, थोड़ा सा स्पून में लेके नीचे कैंडल लगा के उसको थोड़ा सा हीट दीजिए ना, वो मेल्ट मेल्ट हो जाता है। तो वो कोई छोटे से कंटेनर में लेके आप उसको एटमोस्ट यूज कर सकते हैं कई दिनों तक। अगर ऐसे पास दो तीन लिपस्टिक्स ऐसे खाली हो गए तो सभी लोगों को मिक्स करके स्पून में डाल के थोड़ा सा उसको भी हीट दे दीजिए, तो कैंडल रख के उसके ऊपर, कैंडल के ऊपर आप रख दीजिए तो मेल्ट होने लगते हैं। तो दो तीन कलर्स मिक्स करके, मिक्स होकर भी ना फ्रेंड्स एक अच्छा नया शेड बन जाता है। तो you can try this also. So I think आप लोगों को लिपस्टिक रिलेटेड थोड़े से tips and tricks और हैक्स पता चल गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, लाइक शेयर और कमेंट भी करके भेज दीजिएगा। ओके, सो फिर मिलेंगे, तब तक stay fit, stay beautiful, bye bye.